नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत दिनों से डिमांड था कि Oil filter machine पर एक वीडियो बनाने के लिए, तो मैं Shubhranshu Narayan panda आप सभी के लिए आपके डिमांड पर हाजिर हूँ नया वीडियो लेकर। ये वीडियो में हम जानेंगे transformer oil filter machine कैसे काम करता है, उसका स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर क्या होता है, कैसे कैसे उसको चालू करना है। पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता देता हूँ कि ऑयल फिल्ट्रेशन का ज़रूरत क्यों पड़ता है, क्यों हम ऑयल फिल्ट्रेशन करते हैं। जो transformer का ऑयल होता है उसका दो मेन पर्पज़ होता है। एक पहला मेन पर्पज़ होता है कि ये ऑयल है जो है transformer को इंसुलेशन प्रोवाइड करता है, दूसरा ये transformer को कूलिंग प्रोवाइड करता है। जो इंसुलेशन प्रोवाइड करता है इसलिए उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज ज़्यादा रहना चाहिए ताकि ये अच्छा इंसुलेशन की तरह काम कर सके। तो transformer oil का इंसुलेशन लेवल 60 के वी से ऊपर अगर है तो ये बहुत ही अच्छा है। हमारा मिनिमम 35 से एबव रहना चाहिए, तो 45 के आसपास आ जाने पर हम उसको उसका ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। उसका ट्रीटमेंट हम ऑयल फिल्ट्रेशन करके करते हैं। ऑयल फिल्ट्रेशन करने से उसके साथ जो मॉइस्चर मिला होता है वो निकल जाता है और जो भी केमिकल रिएक्शन की वजह से जो भी डीजल गैस होता है वो भी निकल जाता है।
जो स्लॉज वगैरह होता है वो भी निकल जाता है।
फ्लो चार्ट से हम पहले देख लेते हैं ये कैसे कैसे ऑयल फ्लो होता है। ये है oil inlet. Oil inlet point से पहले ऑयल इनलेट होता है, पहले लगा रहेगा हमारा Pre filter. Pre filter एक मैग्नेटिक Filter है, जो भी मैग्नेटिक पार्टिकल्स होगा वो उसमें Filter हो जाएगा। उसके बाद ये इनलेट सोलिनॉइड है जहाँ पे ये वाल्व की तरह काम करता है, ये ऑयल को अंदर की तरफ छोड़ता है वाल्व ऑन ऑफ कर, करने को। और तो यहाँ पे आगे चलते हैं हम, Inlet pump होगा। Inlet pump जो है ये ऑयल को जो हमारा जिसको हम Filter करना है उसको खींच के मैकेनिकल फोर्स से अंदर की तरफ Filter machine के अंदर की तरफ ढकेलता है। तो यहाँ से अंदर की तरफ जब आता है तो यहाँ पे दो हीटर बैंक है, heater bank one, heater bank two. ये मेक के अनुसार चेंज होता रहता है, लेकिन इस मेक में मैं जो बता रहा हूँ ये ट्वेल्व ट्वेल्व का एक एक बैंक है, तो ट्वेंटी फोर हीटर लगा हुआ है। तो ट्वेंटी फोर हीटर का जो मैक्सिमम लोड होता है ये सेवेंटी किलोवाट होता है। उससे आगे जो हीटर के बीच में से ऑयल गुजरने के बाद ये आगे बढ़ता है। ये जो एलईडी है ये नो हाई टेम्परेचर दिखा रहा है, वो ऑयल टेम्परेचर अगर हाई होगा तो ये ऑफ हो जाएगा। उसके बाद ये आएगा Filter प्रेस। Filter प्रेस में जो ऑयल में जो स्लज वगैरह होता है उसको वो Filter होता है। उसमें 50 माइक्रोन से अगर स्लज का साइज बड़ा है तो वहाँ पे वो Filter हो जाता है। तो Filter प्रेस के होकर ऑयल गुजरता है और उसके बाद वो जाके गिरता है एज, Edge filter पे। Edge filter जिसको हम fine filter भी कहते हैं, उसमें 0.5 microns से बड़ा अगर स्लज का साइज है वो fine filter से Filter हो जाता है। उसके बाद वो जाके गिरता है हमारा जो Degassing chamber होता है। Degassing chamber को हम उसके साथ कनेक्टेड जो है Roots Pump और Vacuum pump के सहायता से उसको एक Vacuum chamber बना के रखते हैं। तो जो भी डीजल गैस होता है वो डीजल गैस वहाँ से निकल जाता है। निकल के उसके साथ भी हमारा देखिए ऊपर की तरफ दो साइड में, लेफ्ट साइड में ये एयर रिजर्वर टैंक है और एयर कंप्रेसर है। ये दोनों का पर्पज मैं अगले पार्ट में बताऊंगा। तो पहले आप देख लीजिए इसको भी, उसके राइट साइड में जो वैक्यूम ट्रैप है और vacuum pump है। ये जो vacuum pump वैक्यूम क्रिएट करता है चैम्बर में, ताकि जो भी डीजल गैस केमिकल रिएक्शन के वजह से transformer oil में क्रिएट होता है ये सब निकल आता है। निकल के यहाँ पे वेपर ट्रैप में ट्रैप हो जाता है। उसके साथ यहाँ पे नीचे देखिए एक Roots Pump कनेक्टेड है। Roots Pump को हम किस किस Filter machine में उसको बूस्टर पंप भी कहते हैं। ये जो वैक्यूम का प्रेशर को बढ़ाने में मदद करता है ये Roots Pump. इसमें जो Degassing chamber में दो स्टेज है, ऊपर वाले स्टेज को Stage-1 कहते हैं और नीचे जो स्टेज को Stage-2 कहते हैं। उसके देखिए मैं जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे वेपर ट्रैप में वेपर ट्रैप हो जाता है, जो भी डीजल गैस होता है वो वेपर ट्रैप होता है और उसका दो चैम्बर भी आप देख सकते हैं। इसके नीचे में देखिए आप जो एलईडी भी जल रहा है, no high level no low level. आपका अगर ऑयल इनलेट वाल्व और ऑयल आउटलेट वाल्व में जो कंट्रोल है वो एक समान नहीं होगा तो आपका जो हाई लेवल आ जाएगा या लो लेवल आ जाएगा, तो आपको इसमें वाल्व को रेगुलेट करना पड़ेगा। अगर आपका हाई लेवल आके ट्रिप हुआ तो आपका ऑयल इनलेट ज़्यादा हो रहा है लेकिन आउटलेट कम हो रहा है। लो लेवल आके अगर ट्रिप होता है तो लो इनलेट हो रहा है। उसके नीचे ये देखिए Degassing pump, discharging pump है। Discharging pump से ये ऑयल को खींच के बाहर की तरफ धकेल देता है, क्योंकि vacuum pump में से कुछ भी निकल, वैक्यूम चैम्बर से कुछ भी निकलने के लिए एयर देना पड़ता है। हम यहाँ पे Filter कर रहे हैं तो उसको एयर प्रेशर नहीं दे रहे हैं, तो ये मैकेनिकल प्रेशर जो पंप्स के सहायता से उसको बाहर की तरफ धकेल रहे हैं ऑयल को Filter होने के बाद। यहाँ पे राइट साइड बॉटम कॉर्नर में आप देख सकते हैं, वहाँ पे एक जो एरो मार्क में मैं दिखा रहा हूँ वाटर circulating pump है। वाटर circulating pump का काम होता है कि ये जो भी डिगैसिंग, जो Degassing chamber से जो भी गैस निकलता है उसमें से जो मॉइस्चर होता है उसको कंडेंस करके वाटर के साथ निकाल देता है। तो उसका सिर्फ यही काम है कि जो मॉइस्चर होता है उसको कंडेंस करके बाहर निकालना। उसको हम कैसे काम करते हैं देखते हैं। ये वहाँ पे अभी हम बैरल में से ऑयल को Filter कर रहे हैं, वो बैरल में से ये दोनों इनलेट और आउटलेट पॉइंट पे कनेक्टेड है। ये राइट साइड वाला ऑयल इनलेट है, जो इन लेफ्ट साइड वाला ऑयल आउटलेट है। उसके ऊपर दो वाल्व लगा हुआ है। देखिए राइट साइड वाला इनलेट वाल्व है और लेफ्ट साइड वाला आउटलेट वाल्व। इसके आगे होगा ये Pre filter होगा, जो मैग्नेटिक Filter में बोला, बोल रहा था आपको। उसके दो देखिए वाल्व के दोनों साइड पे दो पंप है। ये लेफ्ट साइड वाला आउटलेट जो Discharge pump है और राइट साइड वाला Inlet pump है। और यहाँ पे देखिए जो कंट्रोल पैनल में एक ये मेन स्विच है, इसको ऑन करने पर हमारा जो एसी मेन सप्लाई ऑन हो जाता है। ये एलईडी ग्लो करता है आर वाई बी।
तो उसके नीचे ये वोल्टमीटर लगा होता है, वहाँ पे आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं। उसके नीचे ये वोल्टमीटर सिलेक्टर स्विच भी होता है। यहाँ पे कंट्रोल पैनल पे क्या क्या स्विच है कि पहले किसको स्टार्ट करना है, पहले आपको वाटर पंप स्टार्ट करना है। वाटर पंप को ये है वाटर पंप, वाटर पंप एक जो वाटर बैरल के साथ कनेक्टेड होता है उसका इनलेट आउटलेट जो वाटर को सर्कुलेट करता है, वाटर circulating pump इसको कहते हैं। तो ये जो वेपर में मॉइस्चर होता है उसको कंडेंस करके यहाँ से निकाल देता है। तो वाटर पंप का ये सिंगल फ़ेज़ एसी सप्लाई से चलता है। ये पंप जैसे नॉर्मल पंप आपको जो घर में यूज होता है इस तरह का पंप है सिंगल फ़ेज़ का। तो ये उसके बाद आपको चलाना है Vacuum pump. Vacuum pump को स्टार्ट करने के बाद आपको इंतज़ार करना है वैक्यूम प्रेशर को बढ़ने के लिए। वैक्यूम प्रेशर आपका जो है वो 400 एच जी पर इंच होने के बाद आपको वहाँ पे स्टार्ट करना है आपका Roots Pump. तो यहाँ पे Roots Pump को आप स्टार्ट करेंगे 400 एच जी पर इंच होने के बाद। Roots Pump के स्टार्ट करने के बाद आप इंतज़ार करेंगे 700 एच जी पर इंच होने के तक। तो अब जब 700 एच जी पर इंच हो जाएगा तब आप Inlet pump को चालू करेंगे, Inlet pump ऑन करेंगे। Inlet pump ऑन करने के बाद आप इनलेट वाल्व को ओपन करेंगे। जब Vacuum pump चल रहा था तो दोनों वाल्व ऑफ था, इनलेट और आउटलेट दोनों वाल्व ऑफ था। तो Inlet pump को ऑन करेंगे तो ऑयल इनलेट होना शुरू हो जाएगा। ऑयल इनलेट होके वो हीटर चैम्बर में से होके यहाँ पे Filter हो जो Degassing chamber में आके गिरेगा। लेकिन आपका अभी हीटर का स्विच ऑफ है। हीटर का स्विच कब ऑन करना है ये मैं बताऊंगा। पहले ये Degassing chamber में आके आके गिरेगा।
Degassing chamber में जो Stage-2 का जो इंडिकेटर है वहाँ पे 50% तक लेवल आने के बाद हम उसका जो आउटलेट पंप है उसको चालू करेंगे।
अभी हमारा वाटर circulating pump चालू है, हमारा Vacuum pump चालू है, हमारा रूट पंप चालू है, हमारा ऑयल इनलेट आउटलेट पंप चालू है, हमारा Degassing chamber में ऑयल रेन की तरह गिर रहा है, ऑयल का पूरा सर्कुलेशन चालू है। तब हम जान सकते हैं कि हमारा पूरा सर्कुलेशन अभी सही है। तब उसके बाद हम ऑयल का जो आउटलेट पंप को चालू करेंगे। आउटलेट पंप जो चालू हो जाएगा तो सर्कुलेटिंग होगा। सर्कुलेटिंग होने के बाद ये जो हीटर वन टू है उसमें से आप चाहे तो दोनों हीटर बैंक को चालू कर सकते हैं और आपको टेम्परेचर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप एक भी चला सकते हैं। अभी हमारा सारे पंप चालू हैं, हीटर चालू है। तो अब देखते हैं वो ऑयल का फ्लो कैसे होता है। ऑयल Inlet pump से होके ये हीटर चैम्बर में जाता है। हीटर चैम्बर के ऊपर जो थर्मोस्टेट में टेम्परेचर सेट होता है, आप 50 डिग्री से 60 डिग्री के बीच में टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। उसे थर्मोस्टेट सेफ्टी है जिसमें अगर आप टेम्परेचर जो भी सेट करेंगे वो टेम्परेचर आने पर वो हीटर ट्रिप कर देगा। वो उसमें टेम्परेचर का इंडिकेटर एक है जिसमें अभी 55 डिग्री सेंटीग्रेड दिखा रहा है। 55 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे अभी हम दिए हैं। आपका ऑयल के कंडीशन को देख के आप टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। अभी वो ऑयल हीटर से गुजर के ये पाइप के थ्रू से आएगा
तो आके हमारा ये Filter प्रेस में गिरेगा। इसको Filter प्रेस कहते हैं। ये Filter प्रेस में 50 माइक्रोन से जो साइज का साइज से बड़ा जो स्लोज होता है वो Filter हो जाता है। 50 माइक्रोन से जो बड़ा स्लोज जो भी ऑयल में होगा वो Filter होके जो ऑयल आएगा वो नीचे गिरेगा हमारा Edge filter में। Edge filter को जिसको हम fine filter भी कहते हैं, उसमें 0.5 माइक्रोन से बड़ा जो भी स्लज होगा वो Filter हो जाएगा। Edge filter से Filter होने के बाद जो भी स्लज होगा वो सब निकलने के बाद ऑयल आके हमारा गिरता है यहाँ पे Degassing chamber में। Degassing chamber में ये ग्लास में जो इंडिकेटर है जहाँ से आप देख सकते हैं, उसके अंदर भी एक लैंप होता है, उसका भी स्विच कंट्रोल पैनल में होता है। उस लैंप को ऑन करके आप देख सकते हैं किस तरह से रेन रेन की तरह से ऑयल गिर रहा है। यहाँ पे ये वैक्यूम प्रेशर क्रिएट करके रख चुके हैं हम Vacuum pump चला के। तो यहाँ पे जो भी डीजल गैस होगा वो बाहर निकल के जाएगा। तो यहाँ से देखिए ये Stage-2 में ये जो लेवल में दिखा रहा हूँ, इस तक होने के बाद ही हम जो स्टार्ट करते हैं आउटलेट पंप। तो ये Stage-2 ऊपर वाला जो है वो Stage-1 है। तो ये Degassing chamber का ये Discharge pump है। तो वहाँ से Discharge pump का वाल्व खुला है तो ऑयल जाके हमारा जो बैरल से आ रहा है वही बैरल में जाके फिर से रिसाइकिल हो रहा है। जब तक आपका रिक्वायर्ड BDV नहीं है तब तक आपको Oil filtration करना चाहिए, तब तक आपका Filter filtration चलता रहेगा। जब आपका BDV वैल्यू आ जाएगा तब तो आपको उसको ऑफ कर लेना चाहिए। मैंने आपको बताया था कि मैं आपको जो ऊपर वाले पार्ट को बारे में बताऊंगा, एयर कंप्रेसर और एयर रिजर्वर टैंक वो किस काम का आता है। जब हमारा पुराना transformer से हम पूरा ऑयल निकाल लेते हैं filtration के लिए, तो उसके बाद उसके अंदर को हम वैक्यूम क्रिएट करते हैं। transformer के जब आता है नया transformer वो गैस फील्ड रहता है, उसके बाद यहाँ पे हम Oil filtration करके ऑयल डालते हैं, तो उसके लिए ये पार्ट काम आता है। तो आशा करता हूँ आपका पूरा डाउट क्लियर हो चुका है। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।